आज हम बात करेंगे चौन प्राश के बारे में सबसे पहले हम इसके उप्योग के बारे में बात करें तो जैसा कि हम पहले से जब से हमने चौन प्राश के बारे में सुना था तब से हम यह सुनते आए हैं कि यह immune power को बढ़ाता है यह immunity को बढ़ाता है तो उसी से हम इसके उप्योग को और कुछ लोकों को ध्यान में रखने का प्रयास करेंगे तो immunity को बढ़ाता है अर्थार्थ की जब भी कोई सी भी तरह का seasonal change हुआ या फिर हमारी body में जो कमजोरी है शारिरिक कमजोरी है या फिर किसी भी तरह की कमजोरी है तो उसे यह दूर करता है तो seasonal change जैसे कि जब season change होता है तो खासी होना और जिनको अस्तमा की शिकायत रहती है उनको asthmatic attacks की problem होती है suddenly अगर season change होता है और जितना भी शारिरिक बल है जिसे कि जो शिर्ण वक्ती है बालक है व्रद्ध है उनके लिए यह बहुत उप्योगी होता है कैसे तो इसको एक श्लोक से जोड़ने का प्रयास करें जो चरक्ची किसा इस्थान के प्रथम अध्याय में दिया गया है कि कांश स्वांश हरस्च एव विशेशेण उपदिश्यते कि कांश स्वांश को यह हरता है और इसे विशेश रूप से उनने हरने के लिए बताया कया है जैसे कि मैंने बताया सीजनल चेंज जो होते हैं उसमें अब उसके बाद में हम समझने का प्रयास करें तो जैसा की बताया था कि बालक वरध और शिर्ण के लिए तो इसमें शलोक है कि शिर्ण शतानाम वरधा नाम बाला नाम च अंगवर्थनात कि उनमें जितनी भी तरह के उनके शरी में टूट फूट है या उनको व्रद्धी की आवशकता है तो उन सब के लिए यह है उपयोगी होता है उसके अलावा जो है बुद्धी को बढ़ाता है और अगनी को बढ़ाता है तो इसको परम, अगनी, वर्धनम भी ऐसा कहा गया है तो इन सबसे related हम इसके उप्योग को याद रख सकते हैं उसके अलावा एक कहानी है कि चयवन रिशी ने इसे इसलिए बनाया था क्योंकि उनकी जो युवा वस्थाती वो समाप्त हो गई थी वो व्रद्धा वस्था से ग्रसित हो गई थे तो इसलिए उन्होंने यह सब पता किया और उसके बाद में इसका निर्मान किया तो नव योवन जिसको चाहिए हो उसके लिए यह उप्योग में आता है उसके अलावा एक important बात है कि चरक्च किस्सा में ही बताया गया है पहले ध्याय में कि इसे कुटी प्रावेशिक विदी से उप्योग करें तो बहुत ही अच्छी वात है और इसका उप्योग उतना ही करना चाहिए जितना की पश्याज जो भोजन किया जाए उसमें कमी ना करें ठीक है कभी-कभी बहुत जादा ऐसे नाश्टा कर लेते हैं तो बाद में भूख नहीं लगती तो उस तरह का effect इसक प्रिक के बारे में बात करें तो सबसे पहले मिश्टगण के चार योग को ध्यान में रखेंगे चार के से चवन रिशी थे चोन प्राश है तो चोन प्राश से चार से चार को ध्यान में रखेंगे तो सबसे पहले दश्मूल दूसरा अस्टवर्ग तीसरा चतुर जात और चो था त्रिफला अब आगे की ट्रिक को हम इस तरीकी से ध्यान में रखेंगे कि पुश्कर के मस्त चवन गुरू का बल जो उनमें वास करता था वह विदा होने लगा उनके पहला बाल सफेध होने लगे दूसरा चहरे पर छोटे दाग होने लगे तीसरा आवाज कोई के समान करकश हो गई तो इसे क्रम से ध्यान रखें सबसे पहले बाल आते हैं फिर चहरा आता है फिर गले वाला भाग आता है जो की कोवे के समान करकश ऐसे ध्यान में रखें और चोथा इससा है तो पुनह आमलकी सेवन और शत प्रतिशत जवान हो गए मतलब उन्हें पुलह आमलकी का योग अर्थात की चवन प्राश का सेवन किया और पुनह शत प्रतिशत जवान हो गए हमने इस ट्रिक को भी चार भागों में बाटा है जिससे की ध्यान रख सकी कि चवन और चर से चार तो अब सबसे पहले हम ट्रिक को समझने की कोशिश करते हैं तो सबसे पहला भाग कि पुशकर के मस्त चवन गुरू का बल तो पुशकर से पुशकर को ध्यान में रखें मस्त से मुस्ता को ध्यान में रखें फिर गुरू से दो चीजों को ध्यान में रखना है पहला गुरूची और दूशरा अगरू फिर उसके बाद में बल से ब तो वास से वासा को ध्यान में रखें और विदा से विदारी कंद को ध्यान में रखें अब हमने जो चार हिस्सों के बारे में बात की थी उसमें सबसे पहले हिस्से बाल सफेद से हम सफेद से सफेद चेंदन को ध्यान में रखें उसके बाद में चहरे पर छोटे दाग उठने लगे तो चहरे पर छोटे दाग तो चहरे से तो कुछ नहीं ध्यान रखना है पर छोटे दाग से ध्यान रखना है शुक्ष्म एला चोटे से शुक्ष्म एला दाग के द से द्राक्षा को ध्यान में रखना है उसके बाद में तीसरा हिस्सा आवाज कोई के समान करकश तो कोई से हम ध्यान में रखेंगे काक नासी काको उसके पश्यात में करकश से हम ध्यान में रखेंगे करकट श्रंगी फिर उसके पश्यात हम पुनह आमलकी से तो आमलकी को ध्यान में रखेंगे पर आमलकी जो है वो त्रिफला में एड कर दिया है तो यहाँ पर एकोड रख को ध्यान में रखेंगे आमलकी से वो है तामलकी और उसके बाद में सेवन से शत प्रतिशत तो सत प्रतिशत से शठी को हम यहाँ पर ध्यान में रखेंगे अंत में यहाँ पर एक बार ओरेट कर देता हूँ जो कि थोड़ी सी रह गई थी कि दश्मूल में जो शाल परणी और प्रश्नी परणी है उसी के साथ मांश परणी और मुदक परणी भी इसमें आता है और जो तृफला है उसमें से विभीत की नहीं आता है विभीत की क्या डर गया तो वो चवन प्राश में नहीं आता है और क्योंकि जो डर जाते हैं उनका इंम्यून पावर अच्छा नहीं होता तो इस तरीके से ध्यान में रखें और उसके स्थान पर पिपली आ जाता है जो त्रीकर्टू यहाँ पर हमने एडनी किया पर विभीत की के स्थान पर पिपली आ जाता है ऐसा ध्यान रखें और चवन प्राश को खा कर हम दूद पीते हैं तो उस तरह से पिपली को ध्यान में रख सकते हैं इस तरीके से हम चवन प्राश की जो ड्रग हैं उनके इंग्रिडेंट को तो ध्यान में रख लेंगे उसके पश्यात में हम यहाँ पर इसके बनने के तरीके और उससे कुछ और द्रव्यों को यहाँ पर ध्यान में रखेंगे जैसे कि चतुर जात है वह अंत में डाला जाता है जो सुगंद इत्यादी के लिए और घरत और तेल भी इसमें होता है जिससे जो है आमलकी जो होता है उसका जो स्वेधन के पशाच जब आपन पूरी प्रोसेस पढ़ते हैं तो उसमें स्वेधन के पशाच जो गुदा को कू पूट लिया जाता है तो उसके पशाच गी और तेल में ही उसका भरजन किया जाता है और एक और चीज़ आती है मधू जो कि सभी रूप से जब ठंडा हो जाता है यह है तो उसके पशाच में जो है इसमें मधू एड़ कर दिया जाता है तो इस प्रकार से हम चौन प्राश को समझ सकते हैं